हेलो एवरीवन, जय सिया राम। और आज की इस वीडियो में हम लोग आंवला नवमी की कथा कहेंगे। कार्तिक मास के शुक्ल पक्ष की नवमी को आंवला नवमी या अक्षय नवमी भी कहा जाता है। इस दिन आंवला के वृक्ष की पूजा करने का विशेष महत्व होता है और इस दिन आप भी अपने घर में या बाहर मंदिर में जाके आंवला की पूजा जरूर से करें और फिर वहीं पर बैठकर आप कथा सुनें। और अगर आप पूजा नहीं भी करने जा रहे हैं तो कथा मात्र तो आप जरूर से सुनें। इससे बोलते हैं कि अक्षय पुण्य की प्राप्ति होती है। तो चलिए कथा को शुरू कर लेते हैं।
सर्वप्रथम सबसे पहले माँ लक्ष्मी ने आंवले के पेड़ की पूजा की थी। एक कथा के अनुसार एक बार माँ लक्ष्मी पृथ्वी पर घूमने के लिए आई। धरती पर आकर माँ लक्ष्मी सोचने लगी कि भगवान विष्णु और शिवजी का पूजन एक साथ कैसे किया जा सकता है। तभी उन्हें याद आया कि तुलसी और बेल के गुण आंवले में पाए जाते हैं। तुलसी भगवान विष्णु को और बेल भगवान शिव को अति प्रिय है। उसके बाद माँ लक्ष्मी ने आंवले के पेड़ की पूजा करने का निश्चय किया। माँ लक्ष्मी की भक्ति और पूजा से प्रसन्न होकर भगवान विष्णु और शिव जी ने साक्षात उन्हें दर्शन दिए। माँ लक्ष्मी ने आंवले के पेड़ के नीचे ही भोजन तैयार करा और पहले भगवान को जिमाया और उसके बाद वहाँ पर बैठकर खुद भोजन किया। इसीलिए तभी से यह मान्यता होती है और तभी से प्रथा चली आई है कि आंवला नवमी वाले दिन आंवले की पूजा करना और फिर वहीं बैठकर कुछ मुंह बिटालना यानी कि मुंह झूठा करना या एक समय का भोजन करना बहुत ही ज़्यादा पुण्य की प्राप्ति देने वाला होता है। इससे इंसान के जो है स्वास्थ्य तो स्वस्थ रहता ही है, साथ ही साथ इससे घर में सुख समृद्धि की भी उत्पत्ति होती है। आंवला नवमी पर आप आंवले की पूजा कैसे कर सकते हैं उसकी वीडियो चैनल पर आ चुकी है, आप उसे जाके देख सकते हैं। और आज की इस वीडियो में मैं आपको उसकी कथा सुनाने वाली हूँ। तो पूजा करने के बाद आपको आंवले के पेड़ के नीचे बैठकर ही कथा सुननी होती है। तो देखिए, हाथ में आप कुछ दाने ले लीजिएगा और फूल ले लीजिएगा और एक लोटा जल ले लेंगे हम, और उसके बाद हम वहीं पर पेड़ के नीचे बैठकर अपनी कथा सुनेंगे। तो चलिए कथा को शुरू कर लेते हैं। एक राज्य में अवलिया नाम का राजा था। राजा ने यह प्रण लिया था कि वह अपनी प्रजा में रोजाना सवा मन आंवला दान करेगा, उसके बाद ही खाना ग्रहण करेगा। राजा अपने प्रण के अनुसार ऐसा ही करता था, लेकिन उसके बेटे और बहू को यह बात पसंद नहीं थी। इसीलिए एक दिन उसके बेटे बहू ने सोचा कि अगर इसी तरह से राजा रोज इतना सारा आंवला दान करेगा तो एक दिन सारा खजाना खाली हो जाएगा। एक दिन बेटे ने राजा से कहा कि उसे इस तरह दान करना बंद कर देना चाहिए। राजकुमार की बात सुनकर राजा को बहुत दुख हुआ और राजा ने रानी के साथ महल का त्याग कर दिया। फिर क्या था, राजा आंवला दान नहीं कर पाए और अपने प्रण के कारण कुछ खा भी नहीं पाए।
जब भूख प्यास से उन्हें मरते मरते सात दिन हो गए, तब भगवान को उनके ऊपर दया आ गई। इसीलिए भगवान ने राजा के लिए जंगल में ही महल बनवा दिया, राज्य और बाग बगीचे सब बनवा दिए और ढेरों आंवले के पेड़ लगा दिए। जब राजा रानी ने यह देखा कि जंगल में उनके राज्य से भी दोगुना राज्य बसा हुआ है, राजा रानी से कहने लगे, रानी देख, कहते हैं कभी भी सत्य का साथ नहीं छोड़ना चाहिए। आओ नहा धोकर आंवला दान करें और फिर हम भोजन करें। राजा रानी ने आंवले दान करके खाना खाया और खुशी खुशी नए महल में रहने लगे। उधर आंवला देवता का अपमान करने का, माता पिता से बुरा व्यवहार करने का रानी और राजकुमार को दुष्परिणाम झेलना पड़ा। उनके बुरे दिन आ गए। उसका राज्य शत्रुओं ने छीन लिया। वह दाने दाने को मोहताज हो गए और काम ढूंढते हुए अपने पिताजी के राज्य में आ पहुंचे। उनकी हालत इतनी बिगड़ी हुई थी कि पिता ने उन्हें बिना पहचाने हुए काम पर रख लिया। बेटे बहू सोच भी नहीं सकते थे कि उनके माता पिता इतने बड़े राज्य के मालिक भी हो सकते हैं। सो उन्होंने भी अपने माता पिता को नहीं पहचाना। एक दिन बहू ने सास के बाल गूंथते समय उसकी पीठ पर मस्सा देखा। उसे यह सोचकर रोना आने लगा कि ऐसा मस्सा तो मेरी सास के भी था। हमने ये सोचकर उन्हें आंवले दान करने से रोका था कि हमारा धन नष्ट हो जाएगा। आज वे लोग ना जाने कहाँ होंगे। यह सोचकर बहू को रोना आने लगा और आंसू टपक कर सास की पीठ पर गिरने लगा। रानी ने तुरंत पलटकर देखा और पूछा कि तुम क्यों रो रही हो? उसने बताया कि आपकी पीठ जैसा ही मस्सा मेरी सास की पीठ पर भी है। हमने उन्हें आंवले दान करने से मना कर दिया था, इसीलिए वे घर छोड़कर कहीं चले गए। तब रानी ने उन्हें पहचान लिया, सारा हाल पूछा और अपना हाल भी बताया। अपने बेटे बहू को समझाया कि दान करने से धन कभी भी कम नहीं होता है, बल्कि दान करने से हमारा धन मान सब बढ़ता ही है। बेटे बहू को ये बात समझ में आ गई और उन्होंने अपनी गलतियों के लिए क्षमा कर ली। उसके बाद राजा, रानी, राजकुमार और बहू सभी एक साथ रहने लगे। इसी प्रकार से आंवला नवमी की कथा संपूर्ण होती है। मैंने आपको आंवला नवमी की कथा भी सुना दी है, उसकी पूजा की वीडियो भी चैनल पर है, आप जाके वो भी देख सकते हैं। और इसी प्रकार से हमारे हिंदू धर्म में आने वाले छोटे से छोटे और बड़े से बड़े सभी पर्व त्योहारों की कथा कहानी पूजा आपको मेरे चैनल पर मिल जाएंगी। उन सब वीडियोस को भी आप ज़रूर देखिएगा और अगर आपको अच्छी लगे, मेरा चैनल पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा।
और कमेंट बॉक्स में जय सिया राम ज़रूर लिखिएगा। देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय सिया राम।